नमस्कार, मैं doctor Mosmee Meena, assistant professor, department of zoology. आज हम Medicines Biotechnology Antibodies या औषधीय जैव तकनीकी के अंतर्गत Antibodies की स्टडी करेंगे और यह topic BSc part first, paper second और Unit-V का है। अब हम यहाँ पर Antibodies या प्रतिरक्षी के बारे में देखेंगे। ये Antibodies Medicines and Biotechnology के अंतर्गत ही आते हैं। जैसे कि Medicines and Biotechnology में ह्यूमन और दो अदर एनिमल्स होते हैं, उनको कई डिजीज़ से बचाने के लिए दो तरह के एफर्ट्स किए जाते हैं। फर्स्ट है उसका ट्रीटमेंट और सेकंड है जो वेक्टर्स होते हैं उनसे प्रिवेंशन। और ये दोनों एरियाज में बायोटेक्नोलॉजी का ही काफ़ी रोल रहा। वैसे बायोटेक्नोलॉजी का मेडिसिन्स के अंतर्गत ओनली Antibodies ही नहीं, इसके अलावा एंटीजन, एंटीबायोटिक, वैक्सीन्स और हार्मोन्स, स्टेरॉयड हार्मोन्स, एंजाइम्स और विटामिन्स, इन सबको इसमें अंतर्गत बताया गया है। अभी हम यहाँ पर ओनली Antibodies के बारे में देखेंगे। टी टीसेलियस और कबेट ने उन्होंने बताया कि जो Antibodies मटेरियल होता है वो बॉडी में एक स्पेसिफिक प्रोटीन, उसको उन्होंने गामा ग्लोबिन के समान ही माना था और उसके बाद ही एंटीबॉडी को गामा ग्लोबिन के नाम से भी जाना जाता है। 1964 में डब्ल्यू एच ओ ने Antibodies को इसकी एंटीबॉडी रिएक्शन के आधार पर ही इम्यूनोग्लोबुलिन या आईजी इसका नाम भी दिया था। तो ये Antibodies होते हैं वो इम्यूनोग्लोबुलिन के नाम से भी जाना जाता है और ये लार्ज और बाइशेप्ड प्रोटीन होता है जो कि इम्यून सिस्टम के द्वारा आइडेंटिफाई किया जाता है और न्यूट्रलाइज किया जाता है फॉरेन ऑब्जेक्ट को, कुछ पैथोजेंस जैसे कि बैक्टीरिया और वायरस। तो Antibodies एक स्पेशलाइज बाइसेप्स प्रोटीन है जो कि ये लॉक एंड की की तरह बाइंड होता है बॉडी में फॉरेन इन्वेडर्स के अगेंस्ट। और ये Antibodies स्पेसिटी वाले होते हैं और इसलिए ये रिलेटेड जो एंटीजन होते हैं उनके साथ ही संयोजन करते हैं। और बॉडी में एंटीबॉडी का जो मेन फंक्शन है वो एक तो इसको प्रोटेक्शन करते हैं और जो बॉडी होती है उसको डिजीज़ से फ्री रखती है, उसे बचाती है, इसमें ये हेल्प करती है। तो Antibodies के बारे में ये देखा गया है कि ह्यूमन या अदर एनिमल्स में ये इन्फेक्शन या डिजीज़ से रेजिडेंस या प्रोटेक्शन देती है। तो ये रेजिडेंस होती है वो टू टाइप से देती है। एक तो है सामान्य रेजिडेंस जो कि वेक्टर्स के बॉडी में एंटर करने के बाद में इन्फ्लामेशन तो और टेम्परेचर का इंक्रीज होना, इंटरफेरॉन और लाइसोजाइम सीक्रेशन, इसके अलावा फेगोसाइटर के रूप में भी प्रोड्यूस होती है और बॉडी को ये सेफ रखती है। सेकंड है इसकी विशिष्ट रेजिस्टेंस, ये स्पेसिफिक प्रकार की होती है या प्रेरित रेजिस्टेंस जो कि वेक्टर्स के बॉडी में एंटर करने के बाद में उसके प्रति जो रेस्पॉन्स के बाद में प्रोड्यूस होती है। तो ये वेक्टर्स या इन्फेक्शन के होस्ट में एंटर करने के बाद में कुछ एंटीजेनिक स्टिमुलस देता है, जिसके बाद में होस्ट की बॉडी में Antibodies बन जाती है। इस डायग्राम के द्वारा हम देखेंगे कि इम्यूनोग्लोबुलिन मॉलिक्यूल या प्रतिरक्षी की जो अणु होता है उसके बारे में देखेंगे। जैसे कि देखा कि जो Antibodies मॉलिक्यूल होते हैं उसमें फोर पॉलीपेप्टाइड चेन्स पाई जाती हैं, जो कि हमें यहाँ डायग्राम में दिखाई दे रही है। ये जो चेन्स होती हैं ये डाइसल्फाइड बॉन्ड द्वारा ये जुड़ी रहती है और ये चेन्स जो होती है वो टू टाइप्स की होती है। एक तो लाइट चेन्स होती है और एक है हैवी चेन्स। तो लाइट या हल्की पॉलीपेप्टाइड चेन्स उनको L polypeptide chains, L chain के नाम से भी जाना जाता है। और सेकंड है हैवी या भारी पॉलीपेप्टाइड चेन्स, उनको एच चेन के नाम से भी जाना जाता है, जो कि हमें डायग्राम में एल और एच के रूप में दिखाई दे रही है। जैसे कि हमें इस डायग्राम में अपर साइड में जो दिखाई दे रही है वो लाइट चेन या लाइट पॉलीपेप्टाइड चेन, जिनको एल चेन भी कहते हैं। ये भी एक इम्यूनोग्लोबुलिन मॉलिक्यूल में एक जोड़ी पाई जाती है और इनका जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो ट्वेंटी टू थाउजेंड से ट्वेंटी फिफ्थ थाउजेंड तक तो होता है। और इस चेन के जो टर्मिनल एंड होता है उन पर नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है। और इस एंड की ओर क्या होता है कि इसमें अमीनो टर्मिनल भी होते हैं या उनको एन टर्मिनल भी कहते हैं। और इस एन टर्मिनल से ही एंटीजन इसके साथ जॉइंट होता है। इसके अलावा इम्यूनोग्लोबुलिन मॉलिक्यूल में जो लोअर साइड में हमें डायग्राम में दिखाई दे रहा है वो है हैवी चेन्स। तो हैवी पॉलीपेप्टाइड चेन्स या एच चेन के नाम से भी जाना जाता है इनको। जैसे भी एल चेन जो वन पेयर होती है, ऐसे ही एच चेन भी वन पेयर होती है। और इनका मॉलिक्यूलर जो वेट होता है वो उनसे थोड़ा ज़्यादा होता है। तो इनका फिफ्टी थाउजेंड से फिफ्टी फाइव थाउजेंड तक होता है। और ये चेन्स होती है वो जो प्रत्येक एंटीबॉडी में ये डिफरेंट प्रकार की होती है। तो इस चेन में जो सी टर्मिनल पाया जाता है इसे कार्बोक्सी टर्मिनल भी कहते हैं। तो इस चेन में एंटीजन जॉइंट नहीं होते। जब पॉलीपेप्टाइड चेन्स डाइसल्फाइड बॉन्ड के द्वारा ही क्या होती है कि थ्री डायमेंशनल फोल्ड करती है, तो ऐसी जो स्ट्रक्चर को डोमेन्स भी कहते हैं। तो इनकी एच और एल जो चेन्स होती है वो डाइसल्फाइड बॉन्ड से ही जुड़ती है, जो कि हमें डायग्राम में दिखाई दे रहा है। डाइसल्फाइड बॉन्ड इनके बीच में है और इस एरिया को क्या कहते हैं, इसको हिंज रीजन भी कहते हैं। तो antibodies टू टाइप्स की भी होती हैं, एक तो नेचुरल antibodies या प्राकृतिक प्रतिरक्षी और सेकंड है एक्वायर्ड antibodies या उपार्जित प्रतिरक्षी। तो नेचुरल antibodies में क्या होता है कि ये बॉडी में स्पॉन्टेनियस अपना आप ही होती हैं और इनका जो रिलेशन होता है वो जेनेटिकल होता है। तो ह्यूमन के जो ब्लड में पाए जाने वाले सभी जो antibodies है वो नेचुरल antibodies के अंतर्गत ही आते हैं। सेकंड है एक्वायर्ड antibodies या उपार्जित प्रतिरक्षी। तो एक्वायर्ड antibodies ये क्या होती है, बॉडी में अपने आप प्रोड्यूस नहीं होती, जबकि जब कोई एंटीजन जो बॉडी में एंटर करता है तो उसकी जो इंड्यूशन से ये antibodies प्रोड्यूस होती है। इनका इफ़ेक्ट है वो एंटीजन की जो मात्रा होती है उस पर ही डिपेंड करता है, उसके अकॉर्डिंग ये प्रोड्यूस होती है।
अब हम यहाँ देखेंगे टाइप्स ऑफ इम्यूनोग्लोबुलिन या प्रतिरक्षी के प्रकारों के बारे में। तो यहाँ हम देखेंगे कि इम्यूनोग्लोबुलिन को कितने भागों में डिवाइड किया गया है। तो यहाँ इसको फाइव टाइप्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है immunoglobulin G, second immunoglobulin M, third immunoglobulin A और फोर्थ है इम्यूनोग्लोबुलिन ई और लास्ट फिफ्थ है इम्यूनोग्लोबुलिन डी। इस डायग्राम के द्वारा हम देखेंगे इम्यूनोग्लोबुलिन जी या प्रतिरक्षी ग्लोबुलिन जी के बारे में। ये कि इसकी जो स्ट्रक्चर होती है वो एक तरह से जनरल जो गामा ग्लोबिन होती है उसके सेम ही होती है। इसमें पॉलीपेप्टाइड चैन होती है, वो भी फोर चेन्स पाई जाती है। और इसका जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो फोर्टीन थाउजेंड से वन लाख सिक्सटी थाउजेंड तक होता है। और ये क्या करती है, ये जो मैटरनल प्लेसेंटा होता है उसमें ट्रांसफ़र होती हैं और ये कई प्रकार की जो एलर्जिक उनके लिए ये रेस्पॉन्सिव होती है। यहाँ हम इस डायग्राम में दोबारा देखेंगे इम्यूनोग्लोबुलिन एम या प्रतिरक्षा ग्लोबुलिन एम के बारे में। जैसे कि इसके बारे में हम देखते हैं कि ये आईजीएम के नाम से भी इसको जाना जाता है। जो इम्यूनोग्लोबुलिन एम होता है ये शेप में सबसे बड़े साइज की होती है और इसकी ये जो फोर चेन्स होती हैं उससे बना हुआ इसमें पेंटावर के रूप में पाया जाता है। तो इसका जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो भी बहुत ज़्यादा होता है, वो एट लाख फिफ्टी थाउजेंड से नाइन लाख तक होता है। और इसमें एक छोटी सी जे चैन भी पाई जाती है, वो कि कार्बोक्सी जो एंड होता है उससे जुड़ी रहती है। तो इससे जो Antibodies ग्लोबिन का इनका लाइफ साइकिल बहुत कम होता है और जल्दी ख़त्म हो जाती है। तो ये Antibodies एम्ब्रियो में प्रोड्यूस होती हैं और इनका सभी स्थानों पर इसका डिस्ट्रीब्यूशन रहता है। और ये एक तो समूहन या सेल लाइटिक जो फैक्टर है उसकी फॉर्म में भी इफेक्ट शो करती है। के द्वारा हम देखेंगे इम्यूनोग्लोबुलिन ई या प्रतिरक्षी ग्लोबुलिन ए के बारे में। तो देखा कि ये जो इम्यूनोग्लोबुलिन ए है ये बॉडी के सभी पार्ट्स में बनता है और इसमें आठ पॉलीपेप्टाइड चेन्स भी पाई जाती है। इसके अलावा जो हमें डायग्राम में दिखाई दे रहा है, एक जे श्रृंखला और इसके साथ अटैच रहती है। तो इसका मॉलिक्यूलर वेट चार लाख के आसपास होता है और यह टीयर्स, सलाइवा और मिल्क के साथ बॉडी द्वारा ये निकाली जाती है। और ये रेस्पिरेशन सिस्टम में एंटर करने वाले जितने भी बैक्टीरिया होती हैं उन पर ये अपना फंक्शन करती हैं। और इसके अलावा ये म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, उसको एंटर करने के बाद में जो वेक्टर्स आते हैं उनसे भी प्रोटेक्शन करती हैं। अब हम इस डायग्राम के द्वारा देखेंगे इम्यूनोग्लोबुलिन ई के बारे में। इम्यूनोग्लोबुलिन ई या प्रतिरक्षी ग्लोबुलिन ई, तो ये जो प्रतिरक्षी ग्लोबुलिन होती है वो भी फोर पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलकर बनती है, जो कि हमें डायग्राम में फोर पॉलीपेप्टाइड चेन दिखाई दे रही है, light chain and heavy chain. और इनका जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो भी टू लाख के आसपास होता है। और ये जनरली रेस्पिरेटरी ट्यूब्स और इंटेस्टाइन के जो इंटरनल लेयर्स होती हैं उनमें बनती हैं। और जो इंटरनल पैरासाइट है या दमा, इसके अलावा एक्जिमा, इनके लिए भी ये प्रतिरोधी कैपेसिटी प्रोड्यूस करती हैं। इम्यूनोग्लोबुलिन ई है वो बहुत ही कम मात्रा में पाई जाती है और ये जो मास्ट सेल्स होती हैं उनके प्रति भी ज़्यादा अट्रैक्टिव होती हैं। और एलर्जी से रिलेटेड जो एंटीजन्स होते हैं उनसे भी ये बॉडी को प्रोटेक्ट करती है। तो श्वसनी जो एपिथेलियम होती है वो इंटेस्टाइन और स्टमक एपिथेलियम, इसके अलावा स्किन पर भी ये प्रेजेंट होती है। देखेंगे इम्यूनोग्लोबुलिन डी या प्रतिरक्षा इम्यूनोग्लोबुलिन डी के बारे में। तो ये जो Antibodies होती है उसमें भी फोर पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलकर ये बनती है, जो कि हमें डायग्राम में दिखाई दे रही है। इसकी स्ट्रक्चर है वो भी एक तरह से आईजीजी के समान ही है, लेकिन इसका जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो डेढ़ लाख से एक लाख अस्सी हज़ार तक होता है। और ये मिल्क, प्रोटीन, इंसुलिन, डिप्थीरिया, इन सभी में ये रिएक्शंस करती है।
इसमें देखा कि ये इम्यूनोग्लोबुलिन ई की तरह बहुत ही कम मात्रा में पाई जाती है और ज़्यादातर ये बी लिम्फोसाइट की जो सरफेस होती है उस पर रहती है। अब हम देखेंगे इम्यूनो इम्यूनोग्लोबुलिन एच एंटीजन। जो प्रतिरक्षी होती है वो एंटीजन के रूप में किस प्रकार कार्य करती है। तो यहाँ पर इसको थ्री टाइप्स में बांटा गया है। फर्स्ट है आइसोटाइप, सेकंड है एलोटाइप और थर्ड है इडियोटाइप। यहाँ हम देखेंगे इम्यूनोग्लोबुलिन एच एंटीजन जो प्रतिरक्षी एंटीजन के रूप में है, उसके जो डिफरेंट टाइप्स हैं उनके बारे में यहाँ देखेंगे। तो यहाँ देखा कि जो एंटीजन और एंटीबॉडी जो हाई मॉलिक्यूलर वेट वाले एक तरह से ये एंटीबॉडी ग्लाइकोप्रोटीन होते हैं और ये जो सक्षम एंटीजन के समान ये फंक्शन करते हैं। तो इनके एंटीजन के जो गुण होते हैं वो एंटीबॉडी के टाइप्स, सब टाइप और उसमें जो अमीनो एसिड प्रेजेंट होते हैं उनके सीक्वेंस द्वारा ये डिटर्मिनेट होते हैं। तो ये antibodies में थ्री टाइप्स के एंटीजन डिटर्मिनेट करेक्टर्स पाए जाते हैं। तो फर्स्ट जो आइसोटाइप और सेकंड एलोटाइप और थर्ड इडियोटाइप। जो फर्स्ट जो डायग्राम में अपर साइड में हमें दिखाई दे रहा है आइसोटाइप, तो ये जो होते हैं इनका डिटर्मिनेट होता है वो, और एच और एल दोनों ही चैन के जो रीजन्स में स्टेन होते हैं उनमें करते हैं और इनके जो प्रत्येक आइसोटाइप एक सेपरेट जीन के द्वारा ये कोड होता है। डायग्राम में दिखाई दे रहा है कि एंटीबॉडी के जो सभी टाइप्स हैं आई जी जी, एम, ए, डी और ई, इन सभी में जो एच चैन है उसमें आइसोटाइप डिटर्मिनेंट्स पाए जाते हैं। और इसी प्रकार इनकी जो एल चैन होती है उनमें लैम्डा और कप्पा ये डिटर्मिनेंट पाए जाते हैं। अब इसका जो सेकंड एलो टाइप है तो इनमें भी डिटर्मिनेंट कुछ स्पीसीज के इस जो मेंबर्स होते हैं उनमें ही पाए जाते हैं और कुछ में ये एबसेंट रहते हैं। तो इसके जो जेनेटिक पॉलीमॉर्फिज्म है वो पाई जाती है इनमें। जिन मेंबर्स में एलो एंटीजन नहीं पाते जाते हैं उनमें एलो टाइप को एंटर कराने पर ये एंटीबॉडी का प्रोडक्शन करते हैं।
और इसमें एच एन होती है उन पर जी एम और के एल चेन पर के एम, ऐसे ही अल्फा एच एन पर ए एम और बी एच एन पर एच बी, ये डिटर्मिनेंट पाए जाते हैं इनमें। इस प्रकार जो थर्ड टाइप है इसका इडियोटाइप, तो इसमें भी जो डिटर्मिनेंट्स होते हैं वो एल और एच चेन्स मतलब लाइट और हैवी दोनों ही चेन्स में जो अधिचर होता है या हाइपर वेरिएबल रीजन के द्वारा ये फॉर्म होते हैं। और इनमें जो एंटीजन और के जो एपिटॉप होते हैं उनमें हेट्रोजीनस होते हैं। तो ये केबर हार्मोन्स हेमोन्स और कोहल नेडियोटाइप थ्री टाइप्स को होते हैं, अल्फा इडियोटाइप, बीटा इडियोटाइप और लास्ट है गामा इडियोटाइप। तो अल्फा होते हैं वो एंटीजन बाइंडिंग जो स्पेस होता है उसके बाहर रहते हैं, और जो बीटा होते हैं वो एंटीजन बाइंडिंग जो स्पेस होता है उसके थोड़ा नज़दीक होते हैं। इस प्रकार जो गामा होता है ये एंटीजन बाइंडिंग स्पेस पर ही स्थित होते हैं। इसलिए जो एडियोटाइपिक जो एंटीजन होते हैं एंटीबॉडी वो अल्फा बॉन्डिंग साइट पर इफेक्ट नहीं करती, इसलिए जो बीटा बाइंडिंग स्पेस होते हैं उनके साथ ही अप्रतिस्थापन व्यतिकरण शो करती है, और जो गामा वाले बाइंडिंग साइट होती है उनके साथ ही स्पेसिफिक रूप से एक तरह से अवरुद्ध कर देते हैं। सभी को धन्यवाद। इस प्रकार आज का हमारा टॉपिक मेडिसिनल बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत Antibodies कंप्लीट हो चुका है।